घर में घुजिया बनाना इतना जादा आसान भी हो सकता था जिहां दोस्तों आज आप इस घुजिया बनाने के पूरे प्रोसेस को देख लेंगे तो आप एक ही बार में पूरी की पूरी घुजिया बनाना सीख जाएंगे साथ ही में इतनी असानी से ये घुजिया बनके तयार हो जाएगी और आप अपनी उंगलिया चाटते ठक जाएगी क्योंकि घर किये ये एकदम स्वादिश एकदम हाईजिन घुजिया आपका और आपके महमानों का दिल जीत लेने वाली है तो चलिया आईए देखते हैं ये स्वादिश घुजिया कैसे बनाई जाएगी तो सबसे पहले घुजिय की स्टफिंग को तयार करने के लिए हमने एक पैन ले लिया है और उसमें लगबग दो चमच हमने देसी घी आट कर लेने है अब दोस्तों हमने लेना है आधी कटोरी से भी थोड़ी सी कम सूजी और सूजी को भूनना है और सूजी को जब तक भून रही है तब तक उसी के साथ साथ आप थोड़े से ड्राइफ रूट्स फटाफट से काट लीजिए ड्राइफरूट्स के नाम पे मैं थोड़े से बादाम काट रहा हूँ बादाम के साथ-साथ मैं थोड़ी सी किश्मिश लेने वाला हूँ क्योंकि बादाम, किश्मिश और काजू और पिस्ते का जो मेल है वो गुजिया की स्टफिंग को बहुत ही बढ़िया बनाता है तो बादाम काट ली है अब थोड़ी सी किश्मिश काट लेते हैं किश्मिश के साथ-साथ जैसे कि मैंने आपको बोला था तो फटा-फट से थोड़ी से काजू भी काट लेते हैं और यह हमारे ड्राइफरूट्स तयार है आप चाहें तो पिस्ता भी इसमें डाल सकते हैं तो चलिए वहाँ पे हमारी जो सूजी है वो भुन रही थी तो थोड़ी भुनते वक्त हमने इसको बहुत ही हलका सा लाल करना है और उसके बाद इसमें हमने थोड़ा सा खोया एड़ करना है सूजी और खोया दोनों ऑप्शनल है आप दोनों में से एक चीज भी डाल सकते हैं लेकिन दोनों का जो मिश्रन है वो सौ में से सौ नंबर वाली बढ़िया गुजिया आपके लिए तयार कर देगा तो बहुत ही थोड़ी सी सूजी उसको हलका सा बुना जैसी वो हलकी सी लाल होनी शुरूई इसमें थोड़ा सा एक कटोरी के लगबख खोया आड़ कर देंगे बस आपको इन दोनों को अच्छे से भूनते रहना है एक बात का ख्याल रखिएगा जो खोया है और जो सूजी है वो देखते ही देखते ब्राउन होनी शुरू हो जाएगी और आपको इसको पूरी तरीके से भूनना है ब्राउन करना है तो आप इसको अच्छे से मसलते रहें घुमाते रहें और इसके बाद हम इसमें कुछ चीज़े आड़ करने वाले हैं जिसमें हम शुरुआत करेंगे इलाइची से तो सबसे पहले मैं दो इलाइची इसमें डाल दूँगा आप क्या सिलाइची पाउडर हो तो आप इलाइची पाउडर भी डाल सकते हैं बस इलाइची के दो डाने डालने के बाद मैं इसमें जाइफल डालूँगा पिसा हुआ ओपिशनल है लेकिन बहुत ही बढ़िया लगता है थोड़ा सा पिसा वा जाइफल आप इसको ऐसे चलाते रहे हलका आप देख सकते हैं ब्राउन होना शुरू हो चुका है खोया और थ इसमें चीनी भी डाल सकते हैं चीनी पाउटर भी डाल सकते हैं तो एक कटोरी भरी भी मैंने चीनी के पाउटर की इसमें डाल दी है आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें दोस्तों इसको तब तक भूना है जब यह हलका हलका तेल छोड़ना शुरू कर देगा थोड़ी सी ची इसका कैसे डार्क होना शुरू हो गया है बस इसी स्टेज पर हमें इसमें ड्राइफ रूट्स आड़ कर लेना है और इसको थोड़ा सा और घुमा लेना है अभी आपके सामने यह हलका सा ओइल और छोड़ देगा बस मैं उसके बाद इसका गैस बन कर दूगा और उसके बाद इसे ठंडा होने के लिए थोड़ी देर तक छोड़ दूगा तो चलिए लगता है हमारा मिश्रन जो हमने फिलिंग करनी है हमारी लगबग बन के तयार होगी है बहुत ही यह मिलीशिस बनती है और चलिए अब समय आ गया गैस को कर देते हैं बंद बढ़िया फिलिंग तयार होगा मिक्स करते वक्त आप ध्यान रखें इसका एक हलका हलका लड़ू सा बनने लग जाए इसका मतलब यह एकदम ठीक है देशी घी की और ज़रुवत नहीं है मतलब कि आपस में यह आटा हलका मैदा हलका हलका चिपकने लगा यह देखिए बस अब दोस्तों इसमें धीरे डो बनाके तयार कर दें बस दो ही चीज इसमें डलेंगी घी या ओयल और पानी इसके लवा इस डो में कुछ भी बनके तयार हो जाएगा कुछ भी नहीं डलेगा तो चलिए डो हमारा पुरी तरीके से लग चुका है इसकी अच्छे से परफेक्ट नीडिंग करें जितना हो गुजिया तयार करनी है तो इतने डो में हमें लगबग 10-12 बॉल्स मिल जाएंगी तो बस आप गुजिया के लिए थोड़ी थोड़ी दो की बॉल्स निकाल ली है यह लीजिए चलिए तो आप परफेक्ट बॉल्स तयार कर लेते हैं तो देखते ही देखते आप देखेंग बेलने के लिए आपने एक बॉल ले लिया उसको गोल शेप में बेल लिया आप चाहें तो इसको किसी रिंग कटर से गोल कर सकते हैं कटोरी की उल्टी साइट से गोल कर लेते हैं लेकिन हमें ऐसे ही परफेक्ट शेप दी जाएगी इसले कोई टेंशन की बात नहीं है बस इ इसको edges से मिलाएंगे तो हमने थोड़ा सा पानी लेना होगा तो हमने एक पानी की कटोई लिरखी है उससे edges पर थोड़ा सा पानी लगाएंगे ताकि मैदा अच्छे से पकड़ ले एक दूसरे को और ऐसे इसको फोल्ड करते जाएंगे फोल्ड के साथ साथ आपको देखना है ये पानी की वज़े से अच्छे से चिपक चुकी हो कहीं से भी कमी ना रह जाए बस इसको अच्छे से दबाते चले जाए और हलका सा कोने से पतला करते चले जाए आप इसको शेप दिने के दो तरीक हैं एक तो आप इसे फॉक की मदद से शेप दे सकते हैं दूसरा आप एक और बना के दिखाते हैं उंगलियों को गुमा गुमा के जैसे बाजार में शेप होती है वैसे दे सकते हैं वो भी बहुत जदा असान है कोई ऐसी मुश्किल वाला कोई काम नहीं है तो चलिए दिखाता हूं इसमें भी दूसरे में भी हमने फटाफट से स्टफिंग डाल लेनी है फॉक वाला असान है कोई भी घर पे कर सकता है यह वाला भी असान है मुश्किल नहीं है यह एकदम बाजार स्टाइल करके दिखाएंगे ऐसे मोडा फिर से हलकेसी ओईलिंग करी पानी लगाया हलका सा ओईलिंग नहीं सौरी पानी लगाया एजिस पे सरकल के भार-भार और बस इसको ऐसे पैक कर लेंगे उसके बाद बाजार जैसी लुक देने के लिए कैसे घुमाना है वो भी आपको बताते हैं यह आपको फ्रेंज कुछ इस तरीके से घुमानी होगी पहले तो आप इससे पतला कर लीजे अच्छे से चिपका लीजे और अब इसको करते हैं घु आपकेट साइंस नहीं है बहुत इसली किया जाता है एक दो बार अच्छी शेप ना भी है तो कोई बात नहीं आप घर पे ही बना रहे हैं टेंशन वाली कोई बात नहीं है एक दम बाजार जैसी बनके तैयार हो जाती यह देखी परफेक्ट एक दम ऐसी हम धेर सारी अप त तैयार हो गई है अब बस इसको फटाफट से फ्राइ कर लेते हैं इतनी सारी बना लिया है हमने यह आप कहेंगे इतनी सारी गुजिया कैसे आगी हमने थोड़ा सा आटा ओन मल लिया था क्योंकि स्टफिंग कुछ जादा लग रही थी बस ओयल को अब हमने थोड़ा सा गरम करना है और साथ में दूसरी तरफ चाशनी तयार करनी है चाशनी के लिए हमने दो गिलास पानी ले लिया उसमें डालूँगा दो कटोरी में चीनी भरके और उसके बाद इसमें दो तीन चीज़े और आट करूँगा चाशनी में एक कटोरी गई और यह दूसरी कटोरी अब दोस्तों चाशनी में मैं आट करूँगा थोड़ा सा केसर, अच्छे कलर के ले और इलाइची, इलाइची का दाना और केसर बहुत अच्छी खुश्बू देदेगा, तो चलिए लगबग डल गई, और अब अच्छा इसका येलो कलर भी आ जाएगा केसर की मदद से, ये गुजिया हमारी तल जाएगी, इसको मीडियम आच पे तले, तीन से चार मेट में अच्छी सुनहरी रंकी हो जाएगी, और उसके बाद हम इसे चाशनी में डुबोएंगे, चाशनी को दोस्तों गरम करने के बाद थोड़ा सा ठंडा होने देना, एक दम गरमा गरम में आप बिल्कुल मट डाला नहीं तो गल जाएगी है, तो चलिए, वहाँ पे हमारी चाशनी तयार हो रही है, इधर हम फटा फट से घुजिया हमारी जो तल गई है, इसे भाहर निकाल लेते हैं, यह परफेक्ट घुजिया आप घर पे आसानी से बना सकते हैं, बहुत जल्दी बन गुजिया हमारी पास है, तो चलिए भाहिया, फटा फट से सारी गुजिया हमारी प्लेट में निकालने के बाद, इसको हम चाशनी में डिप करेंगे, जब चाशनी गरम नहीं रहेगी जादा, नॉर्मल टेंपरेचर पर आ जाएगी, थोड़ी गाड़ी भी हो जाएगी, चलिए समय आ गया है, बस इस गयास को फटा फट से बंद करते हैं, चाशनी काफी जादा देर से बॉयल हो रही है, थोड़ा सा अभी इसको होने देते हैं, तो चलिए और गुजिया का एक लॉट निकाल लेते हैं तो आप ये ऐसे एके करके अपनी गुजिया उसको निकाल है, तो चलिए हमने लगबग धे सारी गुजिया निकाल ली है, चाशनी एक तरफ हमारी ठंडी हो गई थी, तो अब हम इसको डिप करेंगे, चाशनी देख सकते हैं, ठंडी होने कित्ती ठिक हो गई है, जादा गरम नहीं रही है, बस इसको आपको क्या करना है, दो मिनट ए कैसा लगा वीडियो जरूरा